हाई दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे मलीना मुवी के बारे में जो कि आपको हिंदी में देखने को मिल जाएगी अब वो कहां मिलेगी वो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊँ तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेश्ट करते हो कि प्लीस इस वीडियो का आप स् चैनल को इसी तरह से सपोर्ट करना बात करेंगे इस मुवी के तो इसमें हमें नजर आती है मोनिका बेलोची और गुसेफ सलफरो मुवी के ओवरार लेंध रीव एक घंटे चालिस मिनिट की है कहानी शुरू होती है इतली के एक छोटी से टाउन से जहां पर एक यंग लड के टाउन में एक लेडी रहती है जिसका नाम है मैली ना जो कि अपने हजबेंड और अपने फादर के ताथ नहीं नहीं उस टाउन में आयती और वो उस टाउन में सबसे ज़्यादा खुबसूरत भी थी इतनी खुबसूरत थी कि छोटे बच्चे से लेके बुड़े तक गरीब से लेके अमीर तक और सासाथ उस टाउन में जितने भी सोलजर्स थे या ओफिसर्स थे सब उस लेडी के पिछे दिवाने थे लेकिन कहानी में ट्विस्टाव आता जब रेनटो को उस लेडी से हो जाता है प्यार रहा तो आप कह सकते एट्रक्शन उसके बाद कहानी में क्या कुछ होता है ये सब कुछ जानने कि आपको ये मुवी देखनी पड़ीगी ख़र बात करेंगे इस मुवी के कॉंसेट की इसको आप दो नजरिया से देख सकते हो पहले नजरिया जह कि इस मुवी में जितने भी न्यूरीडी के सीन बताई जितने भी एडल सीन बताया आप लोग से उसको देखकर enjoy कर सकतो या तो फिर अगर आप दूसरे नजरे से मूवी देखोगे तो वहाँ पर आपको ऐसी सैट स्टोरी देखने को मिलेगी मेलीना की जो कि सोसाइटी के कुछ लोगों के वज़े से वो सब कुछ करने पर मजबूर हो जाती है जो कभी करना ही नहीं चाहती थी बात करेंग जो मेन केरेक्टर है मेलीना का उस केरेक्टर के बारे में इतनी कुछ चीजे बताए कि आप लिटरली उस केरेक्टर से इमोशनली कनेक्ट हो जाओगे बात करेंगे इस मूवी की सिनेमेटोग्राफिकी जो की मुझे बहुत बड़े लगी यहाँ पर सेकंड वर्ड वार का इतली के छोटा टॉन बताया है आप उस टॉन को इतनी अच्छी तरह से पिच्चराइज किया है कि बहुत सारी सीन देखर आपका इसरत है कि आप एक खुफसूरत पेंटिंग देखे हो लिटरली यार मैरी मुवी में ऐसे बहुत सारी जगा है जहाँ पर मतलब आप खुद तो यहाँ पर मोनिका बेलोसी ने जिसने यहाँ पर मैलीना का रोल प्ले किया है यार इतनी मतलब भादूर एक्ट्रेस है वो जिस तरह के उसने यहाँ पर रोल प्ले की है और जो जो सीन्स उसने किये वो कोई नॉर्मल एक्ट्रेस नहीं कर सकती है और जो क्लैमेक्स है इस तो यह movie आप अपने family के साथ नहीं देख सकते, नहीं आपके घर के बच्चों के साथ देख सकते, अगर आपके घर में adults हैं, तो आप यह movie ज़रूर देखना, अगर आप इसकी अश्रीलता को हटा दो के side में, तो आपको काफी emotional story देखने को मिलेगी एक lady की, अगर आप लोग क इतना ही, आपको बस इतना करना है कि मेरे इस वीडियो की link को जितना हो सके share करना है, तो प्लीज बोल रहो, अब अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं को तो जैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, साती जो बेल एकन उससे भी गर देना प्रेस, मैं मिलूँगा next वीडियो में, till then, bye!